but but it dear students Welcome to its measures इस video से start करने जारह है है हम heap tree और heap tree में जितने भी important points हैं 今回 is जितने भी topics है सारे के सारे में आपको with examples एक two करके video में explain करूँगा जो आपके competitive exams even interviews में भी आपको बहुत जदा help करेंगे तो आप बढ़नसे video को like करने channel को subscribe करें अगर अभी तक आपनी नहीं किया और अगर कर भी दिया तो और डिवाइसी से सब्सक्राइब करवा सकते हो सब्सक्राइबर्स बहुत जरूरी है चलिए स्टार्ट करते हैं लास्ट वीडियो में मैंने आपको Bindy Tree और उसकी Variations के बारे में जितने भी उसके अंदर Almost Complete Bindy Tree Full Bindy Tree, Complete Bindy Tree सारे के सारे आपको लास्ट वीडियो में बताएए जिसका Link दिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इवन सुज़ेस्टिव वीडियो में मिल जाएगा Next आप लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं यहां से Introduction to Heap Tree और Heap Tree में हमारे पास एक तो Introduction पाटा गया Insertion, Very Important Deletion, Heap Sort Heapify, Array Representation of Heap and Priority क्यों यह सारे के सारे टॉपिक्स हैं आप जो मर्जी एक्जाम की कोई भी त्यारी कर रहे हो आपको इन से बाहर कुछ भी नहीं आएगा तो एक के करके हम इन वीडियो को लेके आएंगे यहां पर सबसे पहले अगर हम बात करें Heap Tree अगर मुझे एक Tree को Heap Tree बनाना है या आप मेरे को बोलना है कि Yes, it is a Heap Tree तो it must follow two properties One is a Structural Property Another is a Ordering Property Structural Property का मतलब क्या है अगर आपको एक Tree को Heap Tree बनाना है तो it must be ACBT ACBT का मतलब क्या है Almost Complete Binary Tree अगर कोई भी Tree को Heap Tree बनाना है तो सबसे पहले वो होना चाहिए ACBT That is Almost Complete Binary Tree और Almost Complete Binary Tree का मतलब क्या है इसमें मैंने लास्ट वीडियो में आपको बता चुका हूँ फिर फिर बता देता हूँ कि दो Properties होती है सबसे पहली Property क्या कहता है कि अगर आप ACBT बना रहे हो तो आपको करना क्या है Next Level पे तब जाना है जब पहले वाला Level Full हो गया हो कहने का मतलब क्या है कि Binary Tree जब हम बना रहे है तो लेट से आपने इस तरीके से Next Level बनाया उसके बाद आपने Right बनाने के बजाए Next Level पे चले गए Means It Is Not A ACBT Reason इसका क्या है आप Next Level पे चले गए यहाँ पे यह Level 1 था Level 2, Level 3 Level 3 पे कैसे चले गए भी या अभी Level 2 में Right वाला पहले बना सकते थे तो Next Level पे तब ही जाना जब पहले वाला Level भर गया हो पहले तो यह Condition होती है दूसरी Condition क्या कहती है कि पहले Left वाले चाइल्ड को भरो फिर Right वाले चाइल्ड को भरो जैसे अगर मैं इस तरीके से बना देता हूँ जैसे यह मैं बना दूँ तो क्या यह ACBT होगा नहीं यह ACBT नहीं है Reason उसका क्या है आपने यह ठीक है यहाँ पे ठीक है यहाँ पे ठीक है लेकिन आपको सबसे पहले Left वाला बनाना है फिर Right वाला चाइल्ड आपको बनाना है तो यह दो Properties आपको Maintain रखनी है तब आप कह सकते हो कि Yes it is ACBT अब ACBT Property यहाँ पे Satisfy Let's say हो गई Next क्या कहता Ordering Property Ordering का मतलब क्या है जो Heap Tree है न आप दो Order ले सकते हो One is a Max Heap Another is a Main Heap By default हम जान बुझके यहाँ कह सकते हो कि Maximum Cases में आप Max Heap को ही Follow करते हो लेकिन आपको पता दोनों के बारे में होना चाहिए तो Max Heap का मतलब क्या है Max Heap का मतलब है जो Root Element होगा Tree का Root वो Maximum Node होगा वो Maximum Element होगा और Min Heap का मतलब है जो Root होगा वो Minimum Element होगा जैसे अगर यह आपको यहाँ पे दिख रहा है तो Root आपको पता ही यह कौन से है This is the Root Element Root Element जो होगा That is Always Maximum वो Maximum होगा That's why it is Maximum और जो यहाँ पे Root होगा That is Always a Minimum Element in the Min Heap Next अगर हम बात करें Parent Must Be Greater Than Child At Each Node At Each Level You Have To Check जैसे अगर मैं यहाँ पे बात करूँ 8 और 7 की बात करूँ तो देखो यहाँ पे यह था Root Next देखो 8 8 का Parent को होना है 10 तो यह क्या होना चाहिए बड़ा होना चाहिए Parent जो है वो बड़ा होना चाहिए तो इसका Parent बड़ा है इसका Parent बड़ा है ठीक है ना? Larger है तो that is what our Max Heap property अब Next Level पे जाते है 5 का Parent 8 बड़ा है 4 का Parent 8 बड़ा है 6 का Parent 7 बड़ा है 3 का Parent 7 बड़ा है That's why it is what our Max Heap आप एक Level पे जो दो Elements है उनका कोई Problem नहीं है वो जैसे मरजी हो सकते हैं आप 3 को इधर कर दो 6 को इधर कर दो कोई दिक्कत नहीं आएगी 4 को इधर कर दो 5 को इधर कर दो वो कोई Problem नहीं है बस हरे एक Node पे हरे एक Level पे यो आप टू चेक कि जो Parent बड़ा होना चाहिए अपने Child से Min Heap के Case में छोटा होना चाहिए जैसे Root तो आपको बता है यह Minimum Element बनाना ही बनाना है Minimum तो इसका अगर मैं Next देखूँ यह देखूँ यहाँ पे जो Children है जो Child Element है Child अपने Parent से Child जो है वो अपने Parent से बड़ा है यह Child अपने Parent से बड़ा है यह Child अपने Parent से बड़ा है यह Child अपने Parent से यह Child अपने से यह Child अपने से तो Each Level Must Follow this Property तब जाके हम बोलेंगे maxip and min heap तो इसके उपर next time question discuss करेंगे कि एक दो question मैं आपको gate level की करवाऊँगा कि कैसी हम check करते हैं whether it is a maxip or min heap next time heap को एक example से समझते हैं और इस example को मैंने actual में gate का previous year का question ही मैंने यहापर उठाया हुआ है तो question क्या कहता है which of the following is a max heap तो आपको max heap पूछ सकते हैं min heap पूछ सकते हैं तो यहाँ पर 4 options मेरे को दियो हुए है option A देखो ध्यान से option A max heap आपको लग रहा है तो max heap जो है वो आप देखते ही बोल सकते हो कि it is not a max heap reason क्या है reason is what a structural property क्या कहता है it must be ACBT almost complete binary tree तो यह तो almost complete binary tree ही नहीं है आपको बाकी का चेक करने की जूरती नहीं है कि parent should be greater than child वो तो बात की बात है पहले तो ACBT होना चाहिए तो यह देखो पहले left child भर रहा है उसके बाद right भरना चाहिए और जब एक level भर जाए तब next level पर जाना चाहिए यहाँ तो एक level को पूरा भरा नहीं और next level पर चलेगा तो अगर यह ACBT ही नहीं है तो max min को चेक करने की जुरूरती नहीं है then आजो जी option B पे अब option B की बात करें तो यह ACBT है almost complete है ठीक है यह तो full binary tree है अब देखो यहाँ पे अगर मैं ordering property चेक करूँ तो parent must be greater than child ठीक है तो यहाँ यह मिरा max heap की point of view से बिलकुल सही है then अगर हम option C की बात करें तो parent must be greater than child ठीक है यहाँ पे यह जो है वो गडबड हो गई 8 जो है वो नीचे है और 5 जो है वो parent है that's why it is what a wrong getting the point then d option की बात करें तो parent must be greater than child लो यह तो पहली गड़बड हो गई 8 जो है वो उपर आना चाहिए था मालब just for example मैं आपको बता रहा हूँ वैसे तो 10 उपर आना चाहिए था क्योंकि 10 भी यहाँ पे गड़बड है बट आपको जस्ट एक point चेक करना है कि जहाँ पे भी आपको लग रहा है कि order जो है वो proper नहीं लिखा हुआ आप clear गड़ के दो it is not a maxi तो इस question का answer एक तरह से क्या बन गया B that is maxi तो इस तरीके से हम check करते है max min next हम बात करेंगे insertion की कि यार heap tree को बनाते कैसे insert कैसे करते हैं सारे points thank you